Hello everyone, greetings from Dr Rashmi's Homeopathy. Friends, आज हम जानेंगे एक बहुत इंपॉर्टेंट होम्योपैथिक मेडिसिन बोहराविया डिफ्यूजा। इसको हम आयुर्वेदा में पुनर्नवा के नाम से भी जानते हैं। पुनर्नवा को सदियों से आयुर्वेदा में एक बहुत इंपॉर्टेंट जड़ी बूटी की तरह यूज़ किया जाता रहा है, लेकिन आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि ये मेडिसिन जब होम्योपैथिक तरीके से बनाई जाती है तो शरीर के कौन-कौन से अंगों में काम करती है, कौन-कौन से सिम्टम्स में आप इसको ले सकते हैं और क्या-क्या पोटेंसी, क्या-क्या प्रिकॉशंस लेना चाहिए अगर आप इस मेडिसिन को यूज़ कर रहे हैं। तो पूरी डिटेल में हम डिस्कस करेंगे इस मेडिसिन के बारे में। तो चलिए आज का टॉपिक स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं कि जो बहराविया होती है, जो बोरहाविया डिफ्यूजा मेडिसिन होती है, किससे बनाई जाती है। तो फ्रेंड्स, ये बनाया जाता है एक पौधे से जो कि एक स्प्रेडिंग वीट की तरह होता है, मतलब फैलने वाला पौधा होता है। और इसको पुनर्नवा इसीलिए बोला जाता है क्योंकि ये जो पौधा होता है, एक बार जब इसके सीड्स आ जाते हैं, मतलब इसके जो फल होते हैं वो पक जब जाते हैं, तब ये पौधा पूरी तरह से सूख जाता है। जब दोबारा बारिश होती है तो ये पौधा बिल्कुल नया हो जाता है, नया जीवन इस पौधे को मिलता है और यही काम करता है ये हमारे शरीर के साथ। अगर हम पुनर्नवा मेडिसिन को लेते हैं तो हमारे शरीर को नया जीवन देती है। और ये जो मेडिसिन होती है, जैसे आयुर्वेदा में यूज़ किया जाता रहा है, वैसे ही बहुत सारे इंपॉर्टेंट फंक्शंस में होम्योपैथिक तरीके से बनाई जाने वाली मेडिसिन को भी यूज़ किया जाता है। ये जो पौधा होता है बहुत ही कॉमनली पाया जाता है, बारिश के मौसम में हर जगह देखने को मिलता है और स्पेशली असम में और पश्चिम बंगाल में इसको साग की तरह और सूप की तरह भी यूज़ किया जाता रहा है। इसके जो बेनिफिट्स हैं, इसको जो मेडिसिनल यूजेस हैं, बहुत सदियों से लोग जानते रहे हैं। और इसकी दो वैरायटी होती है, एक सफ़ेद वैरायटी होती है और एक पिंक वैरायटी होती है। मतलब एक में पिंक फूल आते हैं और एक में सफ़ेद फूल आते हैं। होम्योपैथिक मेडिसिन जब बनाई जाती है वो सफ़ेद वाली वैरायटी से बनाई जाती है और इसको बहुत अच्छे यूजेस हैं। अब चलिए हम एक एक करके डिस्कस कर लेते हैं कि किन किन प्रॉब्लम्स में आपको इस मेडिसिन को लेना है। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो ध्यान में रखने वाली है कि ये जो मेडिसिन होती है एक ब्लड प्यूरिफायर का काम करती है। हमारे शरीर से सारे टॉक्सिन को निकाल करके हमारे ब्लड को प्यूरिफाई करने का काम करती है। तो अगर आपके शरीर में हमेशा थकान रहती है, हमेशा पिंपल्स होते रहते हैं, या हमेशा आपको गर्मी सी लगती है, या आपके शरीर में कोई अल्सर्स हो गया है, कोई घाव हो गया जो सही नहीं हो रहा है, कोई भी ऐसी प्रॉब्लम जिसमें आपको लगता है कि आपका ब्लड का प्यूरिफिकेशन का रिक्वायरमेंट है, उन केसेस में आप इसको ले सकते हैं। इसके अलावा इसको लिया जाता है अडीमा में। अडीमा मतलब सूजन। अगर शरीर में कोई भी सूजन है, आपके शरीर में किसी भी रीजन से सूजन हो सकती है, हो सकता है हार्ट की प्रॉब्लम के कारण सूजन हो रही हो, हो सकता है लिवर की प्रॉब्लम के कारण सूजन हो रही हो, हो सकता है किडनी की प्रॉब्लम के कारण सूजन हो रही हो, तो कोई भी तरह की सूजन अगर शरीर में होती है, जिसको हम ड्रॉप्सी भी बोलते हैं या अनासारका भी बोलते हैं, तो उन केसेस में आप इसको ले सकते हैं। अब हम बात करते हैं हार्ट में कब इसको लेना है। तो हार्ट में अगर कार्डियक ड्रॉप्सी हो रही है, कार्डियक फंक्शनिंग के कारण हार्ट सही से ब्लड को पंप नहीं कर पा रहा है, या जो ब्लड है पूरी तरह से हार्ट में नहीं पहुंच पा रहा है, उसके कारण ब्लड नीचे इकट्ठा होता रह रहा है, कार्डियक ड्रॉप्सी के केसेस में भी आप इसको यूज़ कर सकते हैं।
इसके अलावा लीवर के केसेस में इसको कब यूज़ करना है, तो फ्रेंड्स लीवर के केसेस में जब आपके लीवर का फंक्शन खराब हो जाए, चाहे बहुत सारे लोग जो अल्कोहल बहुत ज़्यादा यूज़ करते हैं तो अल्कोहल के साइड इफेक्ट को दूर करने के लिए फैटी लीवर के केसेस में या जॉन्डिस के केसेस में, जब आपका लीवर आपके शरीर से बाइल सॉल्ट या बाइल पिगमेंट्स को बाहर नहीं निकाल पा रहा होता है, उसके कारण आपके शरीर में जमा होने वाला जो बाइल होता है वो आपके शरीर में अगर फैल जाता है, वो आपके ब्लड में फैल जाता है, तब आपको पीलिया होता है, जिसको हम जॉन्डिस बोलते हैं। इस पीलिया को दूर करने के लिए भी आप बोहराविया डिफ्यूजा को यूज़ कर सकते हैं। ये लीवर को फंक्शनिंग को इम्प्रूव करता है, आपके बाइल का एक्सक्रीशन बढ़ाता है, क्योंकि जो लीवर होता है हर टॉक्सिन्स को समेटने वाला एक ऑर्गन होता है और हमको पता है कि अगर लीवर खराब हो जाता है तो बहुत बड़ी प्रॉब्लम हो सकती है, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट ऑर्गन होता है हमारे शरीर का। तो लीवर के प्रॉब्लम्स को सही करने के लिए, लीवर की जो मेटाबॉलिज्म होता है उसको इम्प्रूव करने के लिए भी हम बोराविया डिफ्यूज़र को दे सकते हैं। इसके अलावा नेक्स्ट पॉइंट की बात करते हैं तो नेक्स्ट पॉइंट आता है किडनी। तो फ्रेंड्स किडनी में इसको देते हैं स्टोन के केसेस में। अगर आपको किडनी में स्टोन्स हैं उसको गलाने के लिए भी देते हैं। और इसके अलावा अगर स्ट्रेंगुरी हो रही है, पेशाब निकल नहीं पा रही है, चाह करके भी पेशाब में इतनी तेज़ दर्द हो रही है कि वो पेशाब को निकाल नहीं पा रहा है, इसके कारण पानी भरता रहता है शरीर के अंदर और सूजन आती है, तो कई बार इस मेडिसिन को देने से ये पेशेंट को डायलिसिस से भी बचाता है, क्योंकि एक डायूरेटिक का काम करती है। डायूरेटिक का मतलब हुआ कि इस मेडिसिन को देने से पेशाब खुल करके आता है, शरीर में जितने भी टॉक्सिन्स इकट्ठे हो रहे हैं, हमारा जो यूरिन है इकट्ठा हो रहा है उसको ये एक्सक्रीट करता है और शरीर के सूजन को कम करता है। तो किडनी के साथ, स्ट्रैंगुरी के साथ, यूरिन के फ्लो के साथ और डायलिसिस से बचाने के लिए, इन सारी चीज़ों के लिए इसको हम यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा इसको यूज़ किया जाता है नाइट ब्लाइंडनेस के केसेस में। बहुत सारे लोग जिनके अंदर विटामिन्स की कमी होती है, क्योंकि ये टॉनिक का काम करता है जिसमें बहुत तरह के मल्टी विटामिन्स होते हैं, तो अगर आपको नाइट ब्लाइंडनेस हो रही है, रात में आपको दिखता नहीं, यानी रतौंधी अगर आपको हो रही है, तो उन केसेस में भी आप इसको दे सकते हैं। इसके अलावा फ्रेंड्स इसका उपयोग किया जाता है इंसोमनिया के केसेस में, नींद ना आने की समस्या यानी अनिद्रा के केसेस में। तो जिनको नींद नहीं आती है, इसके पहले इसके काढ़े को बना करके लोग पी लेते थे और उनको बहुत अच्छी नींद आती थी। इसी तरह से होम्योपैथी तरीके से भी जब इस मेडिसिन को बनाया जाता है तब इसको आप नींद ना आने की समस्या में भी आप ले सकते हैं। लेकिन जो नींद आने ना आने की समस्या है वो किसी बीमारी से रिलेटेड होता है, मतलब या तो किडनी की प्रॉब्लम के कारण आपको नींद नहीं आ रही है, या कोई मेडिकेशन आपकी लंबी चल रही है उसके कारण आपको नींद नहीं आ रही है, लीवर में कोई समस्या है या सूजन है, कोई भी पैथोलॉजी के कारण अगर आपको नींद नहीं आ रही है तो उन केसेस में भी हम ले सकते हैं। इसके अलावा फ्रेंड्स उसको हम हाई बीपी में भी देते हैं। हाई बीपी यानी ब्लड प्रेशर अगर आपका बढ़ा हुआ है, क्योंकि शरीर में टॉक्सिन्स बढ़ गए हैं और उसके कारण अगर आपका ब्लड प्रेशर बढ़ गया है, या आपके स्किन में बहुत तरह की समस्या आ रही है, स्किन में बहुत ज़्यादा इचिंग हो रही है क्योंकि शरीर में टॉक्सिन्स इकट्ठा हो गए हैं, उसके कारण आपको इचिंग होने लग गई है, या जॉन्डिस में, पीलिया में भी शरीर में इचिंग होती है, तो शरीर में किसी भी तरह की खुजली होने के कारण आपको अगर परेशानी हो रही है तभी भी आप इस मेडिसिन को ले सकते हैं। इसके अलावा इस मेडिसिन को दिया जाता है जीआईटी के केसेस में।
जीआईटी यानी पेट में अगर आपको परेशानी हो रही है, आपका लीवर का फंक्शनिंग अच्छा नहीं हो रहा है, आपको भूख नहीं लगती है, एक बार खाने के बाद कई घंटे तक आपको भूख का एहसास नहीं होता है, या खाना देखने के बाद आपको वॉमिट जैसा मन करता है और कई बार वॉमिट हो जाती है। स्पेशली जब पित्त बढ़ जाता है शरीर में तो पित्त को निकालने के लिए हम इसको यूज़ करते हैं। तो अगर आपके शरीर में बार बार खट्टा पानी आ रहा है या बाहर उल्टी करने जैसा मन होता है तो उन केसेस में भी हम इसको दे सकते हैं। तो पुनर्नवा को होम्योपैथी में एक सूजन को कम करने के लिए एक बहुत इंपॉर्टेंट मेडिसिन की तरह यूज़ किया जाता रहा है। और भी बहुत सारी मेडिसिन हैं जिसको हम सूजन को कम करने के लिए देते हैं। जैसे एक मेडिसिन है एपोसाइनम हम देते हैं, एक हम एपिस मेलिफिका देते हैं, उसमें भी यूरिन में जलन होती है, यूरिन में स्ट्रैंगुरी होती है पास करने में, और इसी तरह से हम उसको पुनर्नवा को देते हैं। पुनर्नवा में स्ट्रैंगुरी काफ़ी तेज़ होती है और पेशेंट बिल्कुल बेयर नहीं कर पाता, इसके कारण वो सही से पानी भी नहीं पी पाता है और सही से पानी भी नहीं पी पाता है और शरीर में टॉक्सिन्स इकट्ठा होते रहते हैं और उसको सूजिश बढ़ती रहती है, तो इस साइकिल से बनता रहता है। तो उनको दूर करने के लिए, शरीर की गंदगी को दूर करने के लिए, लीवर को साफ करने के लिए, किडनी के स्टोन को गलाने के लिए अनगिनत यूजेस में है ये पुनर्नवा यानी बोहराविया डिफ्यूजा। अब हम बात करते हैं कि इसको यूज़ कैसे करना है। जो लोग इस पौधे को पहचानते हैं, इसको तोड़ करके, इसको काट करके और इसको पीस करके, छान करके पी सकते हैं। ये सिर्फ जितने प्रॉब्लम्स मैंने बताए उसमें ही नहीं बल्कि और भी इसके यूजेस हैं, जैसे कि गठिया की प्रॉब्लम में भी इसको ले सकते हैं। अगर आपको जोड़ों में दर्द हो रहा है उसमें भी आप ले सकते हैं, तो इसको पीस करके, छान करके आप इसको पी सकते हैं। जिन लोगों के पास इसका पौधा अवेलेबल नहीं है वो इसके होम्योपैथिक मदर टिंचर ले सकते हैं और इस मदर टिंचर को 10-10 बूंदें दिन में 3 बार थोड़े से पानी में डाल करके ले सकते हैं। अगर आप छोटे बच्चों को दे रहे हैं तो छोटे बच्चों को 5-5 बूंदें दिन में 2 बार देना है। अगर ब्रेस्ट फीडिंग मदर्स हैं या प्रेगनेंसी में हैं तो अभी भी इसको ले सकते हैं, लेकिन इसको लेने से पहले अपने डॉक्टर की सलाह ज़रूर ले लें और वो अवॉइड करें। जो बीपी के पेशेंट है, जो थायराइड के पेशेंट है, वो भी इसको ले सकते हैं। और फ्रेंड, जो पुनर्नवा होता है, पुनर्नवा हमारे शरीर को नया जीवन देने वाली मेडिसिन होती है, क्योंकि ये हमारे शरीर से सारे टॉक्सिन्स को दूर करती है। और फ्रेंड्स, बोहराविया डिफ्यूजा को आपको मदर टिंचर फॉर्म में लेके आना है और मदर टिंचर फॉर्म में ही सबसे अच्छा इसका रिजल्ट रहता है। और इस मेडिसिन को आप लगातार 2-3 महीने तक ले सकते हैं बिना किसी साइड इफेक्ट के। तो फ्रेंड्स, ये सारी इन्फॉर्मेशन थी बोहराविया डिफ्यूजा होम्योपैथिक मेडिसिन यानी पुनर्नवा के बारे में, और ये हमारे शरीर को नया जीवन देती है, ये आप सब समझ चुके होंगे। तो फ्रेंड्स, अगर आपको इन्फॉर्मेशन जो मैंने इस टॉपिक पे आपसे शेयर किया आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ भी शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक आपने नहीं किया हो। Wishing you very good health. Thanks for watching.